आज के वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं जो हम लोग कैसे excel में vlookup के साथ match function को कंबाइन करके एक सीट से दूसरे सीट पे अलग अलग कॉलम के डेटा को आसानी से लुकअप कर सकते हैं। तो वीडियो आपके लिए काफ़ी उपयोगी होगा, तो इस वीडियो को बिना स्किप किए आप एंड तक का देखते रहे, कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा। हेलो दोस्तों, मैं Ankur, let's begin this topic. तो चलिए पहले मैं आपको एक डेमो दे के दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं सीट पे मैंने ऑलरेडी पहले से एक डेटा बना के रखा है, जहाँ पे डेटा में सबसे पहले हमारे हमारे पास सेल्समैन के नेम है और सेल्समैन द्वारा जनवरी से लेकर जून तक जो भी सेल्स किया गया उसका रिपोर्ट दिया गया है। इस वर्कबुक में अगर आप देख पा रहे हो तो मैंने दो सीट बना के रखा है। सबसे पहले हमारे पास मेन डेटा और दूसरा जो है हमारे लिए डैशबोर्ड के लिए। तो हम चाहते हैं यहाँ पे ये है जो जैसे ही मेन डेटा का कोई भी नेम डैशबोर्ड वाले सीट पे मैं टाइप करूँ या सेलेक्ट करूँ, ऑटोमेटिक मैं जिस सेल्समैन का नाम सेलेक्ट करूँ उसका रिपोर्ट क्या होना, जनवरी से लेकर जून तक का उसका पूरा रिकॉर्ड वहाँ पे डिस्प्ले कर दे। चलिए मैं डैशबोर्ड पे लेके चलता हूँ आपको। तो डैशबोर्ड में देख सकते हैं मैंने सेम हेडिंग को यहाँ पे कॉपी करके रखा है, जहाँ पे सेल्समैन के नेम है और जनवरी से लेकर जून तक का उसका सेल्स रिपोर्ट हमको चाहिए। तो हम यहाँ पे चाहते हैं जैसे किसी सेल्समैन का नाम सेलेक्ट करूँ तो ऑटोमेटिक हमारे मेन डेटा से क्या होना, उस सेल्समैन का जनवरी से लेकर जून तक का जो भी सेल्स है उसका पूरा रिपोर्ट रिपोर्ट आ जाए। और उसके बाद यहाँ पे जनवरी से लेकर जून तक उसका टोटल सेल्स कितना हुआ वो यहाँ पे दिख जाए। जनवरी से लेकर जून तक में मिनिमम सेल उसका क्या है वो दिख जाए। जनवरी से लेकर जून तक में मैक्सिमम सेल क्या है वो दिख जाए, एवरेज दिख जाए। और साथ ही साथ जनवरी से लेकर जून तक के लिए यहाँ पे एक कॉलम चार्ट बन जाए और यहाँ पे एक लाइन चार्ट बन जाए। चलिए मैं आपको एक नेम सेलेक्ट करके दिखाता हूँ। तो चलिए मैं यहाँ पे सेल्समैन के ड्रॉप डाउन पे क्लिक करता हूँ और कोई एक नेम को सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे मान लीजिए मैं गणेश को सेलेक्ट करता हूँ। जैसे मैंने गणेश को यहाँ पे सेलेक्ट किया, आप देख सकते हैं मेन डेटा से गणेश का पूरा का पूरा रिकॉर्ड यहाँ पे लुकअप होके आ रहा है। चलिए एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं। तो देख सकते हैं जनवरी में तीन हज़ार दो है। तो देख लेते हैं गणेश के लिए, तो देख सकते हैं तीन हज़ार दो है जनवरी के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे मैंने गणेश को सेलेक्ट किया तो मेन डेटा से क्या हो रहा है ना, गणेश का जनवरी से लेकर जून तक का पूरा सेल्स का रिकॉर्ड यहाँ पे उठ के आ रहा है। और जनवरी से लेकर जून तक का टोटल सेल्स कितना किया गणेश ने वो दिख रहा है, मिनिमम सेल क्या है वो दिख रहा है, मैक्सिमम सेल क्या है वो दिख रहा है और एवरेज सेल क्या है वो दिख रहा है। और इस जनवरी से लेकर जून तक के लिए कॉलम चार्ट भी बन रहा है और लाइन चार्ट भी बन रहा है। अब यहाँ पे मैं जिस सेल्समैन का नाम सेलेक्ट करूंगा उसके अकॉर्डिंग आपके मेन डेटा से क्या होगा ना, उसका पूरा रिकॉर्ड यहाँ पे लुकअप होके आ जाएगा। तो यहाँ पे हम vlookup और मैच को कंबाइन करके यही डेटा पे आज एग्जांपल करके देखने वाले हैं, तो वीडियो को देखते रहिए। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने सेम डेटा यहाँ पे रखा है और हमारे वर्कबुक में देख रहे हो तो अभी मात्र एक सीट दिख रहा है, सीट वन। तो हम इस प्लस के आइकन पर क्लिक करते हैं, इस वर्कबुक में एक और सीट क्रिएट कर लेते हैं और दोनों सीट को रीनेम कर लेते हैं। पहले मैं सीट वन को रीनेम करता हूँ, इस पर डबल क्लिक करते हैं मान लीजिए मैं इस सीट का नाम ले लेता हूँ मैन डेटा और दूसरे सीट का नाम ले लेता हूँ मैं डैशबोर्ड। तो यहाँ पे लिख लेते हैं डैशबोर्ड।
अब आपको मेन डेटा में क्या करना, आपका जो भी हेडिंग है डेटा का उस हेडिंग को हम लोग सेलेक्ट करेंगे और इसको सिंपली सबसे पहले कॉपी कर लेंगे। तो हेडिंग को सेलेक्ट करते हुए हम लोग यहाँ पे कॉपी करेंगे और डैशबोर्ड वाले सीट पे जाते हुए हम लोग जहाँ पे भी इस हेडिंग को रखना चाहते हैं करते हुए इसे हम लोग कंट्रोल we की मदद से पेस्ट कर देंगे। अब थोड़ा सा कॉलम को अरेंज कर लेंगे। अब पेस्ट करने के बाद मैं नीचे वाले रॉ को सेलेक्ट कर लेता हूँ ताकि मैं बॉर्डर यहाँ पे लगा पाऊँ। तो रॉ को हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद होम टैब जाते हुए हम लोग यहाँ पे आपको फॉन्ट ग्रुप में बॉर्डर दिख जाएगा, मैं यहाँ पे ऑल बॉर्डर कर लेता हूँ। अब आपने देखा था यहाँ पे हमारे पास इस जनवरी से लेकर जून तक के लिए टोटल था, मिनिमम था, मैक्सिमम था, एवरेज था, कॉलम चार्ट था और लाइन चार्ट था। तो मैं हेडिंग टाइप कर देता हूँ यहाँ पे। सबसे पहले हमको चाहिए टोटल, उसके बाद चाहिए मिनिमम, उसके बाद चाहिए मैक्सिमम, उसके बाद चाहिए एवरेज, उसके बाद चाहिए हमको कॉलम चार्ट, उसके बाद हमको चाहिए कॉलम चार्ट, उसके बाद हमको चाहिए लाइन चार्ट। मैं यहाँ पे ले लेता हूँ लाइन चार्ट। अब थोड़ा सा मैं इस हेडिंग को सेलेक्ट करते हुए थोड़ा सा बोल्ड और थोड़ा सा एडजस्ट कर देता हूँ लेटर साइज को, थोड़ा सा बोल्ड करता हूँ, लेटर साइज थोड़ा सा मैं बड़ा कर लेता हूँ और कॉलम के विड्थ को थोड़ा सा एडजस्ट कर देता हूँ। मैं इस कंटेंट के अकॉर्डिंग हम लोग क्या करते हैं, इस प्रत्येक कॉलम को हम लोग एडजस्ट कर देते हैं और यहाँ के नीचे को रॉ को सेलेक्ट करते हुए मैं यहाँ पे बॉर्डर लगा देता हूँ ताकि हमको डेटा देखने में असुविधा ना हो। तो मैं सेलेक्ट करते हुए होम टैब में जाके इसमें बॉर्डर लगा देता हूँ और इसके अलाइनमेंट को मैं सेंटर कर लेता हूँ। अब यहाँ पे सबसे पहले हमको क्या करना है, सेल्समैन के लिए ड्रॉप डाउन बनाना है। तो ड्रॉप डाउन बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे सेल्समैन वाले सेल में कर्जर को एक्टिवेट करेंगे, डेटा टैब पे जाएंगे, डेटा टूल्स ब्लॉक जाते हुए data validation पे क्लिक करेंगे और इस अलाउ के ड्रॉप डाउन पे क्लिक करते हम लोग लिस्ट ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। अब सोर्स वाले बॉक्स में कर्जर को एक्टिवेट करेंगे और हम अपने मेन डेटा वाले सीट पे जाएंगे और यहाँ पे जो भी नेम दिख रहा है इस नेम को हम लोग यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे, क्योंकि इसी नेम के बेस पे हमको ड्रॉप डाउन बनाना और कुछ नहीं करना, सिंपली आपको ओके कर लेना। आप जैसे ओके कीजिएगा देख सकते हैं यहाँ पे ड्रॉप डाउन आपके लिए बन चुका होगा। यहाँ पे हमको हेडिंग देना है तो इस दोनों रॉ को मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ और सेलेक्ट करने के बाद कुछ नहीं करना, आपको इस दोनों रॉ को मर्ज कर लेना है। तो मर्ज करने के लिए हम लोग होम पे चलते हैं और मर्ज एंड सेंटर पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ सेल्स। थोड़ा सा मैं इसको अलाइन कर देता हूँ, मैं अलाइन करते हुए थोड़ा सा लेटर साइज बड़ा कर देता हूँ। आपको जो भी बैकग्राउंड कलर देना आप हल्का कोई भी लाइट कलर दे दीजिए, जो भी आपको ठीक लगे कलर दे देंगे और यहाँ पे भी ऑल बॉर्डर लगाते हैं। अब हमारी ज़रूरत यहाँ पे जैसे मैं कोई सेल्समैन को यहाँ पे सेलेक्ट करूँ तो ऑटोमेटिक उसका क्या हो जाए, जनवरी से लेकर जून तक का डेटा सीट वन से या मेन सीट से लुकअप होके आ जाए। तो इसके लिए सिंपली हम लोग एक फॉर्मूला यूज़ करेंगे जिस फॉर्मूला का नाम है Vlookup. और Vlookup formula को यूज़ करना बहुत ही आसान है। अगर आप Vlookup के बेसिक के बारे में नहीं जानते हैं तो ऑलरेडी मैंने Vlookup का बेसिक कंसेप्ट पे एक डेडिकेटेड वीडियो बना के रखा है, उस वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन में और नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। तो चलिए मैं आपको करके दिखाता हूँ कैसे Vlookup को हम यहाँ पे कंबाइन कर पाएंगे। तो सबसे पहले जनवरी वाले सेल में कर्जर को रखते हुए हम लिखते हैं इक्वल टू और लिखते हैं Vlookup।
अब Vlookup को सबसे पहले चाहिए आपका लुकअप वैल्यू। तो मैंने बोला जो इस सेल में जो भी सेल्समैन है वो हमारे लिए लुकअप वैल्यू है। अब यहाँ पे देखिए सेल्समैन का जो भी नाम होगा वो जनवरी से लेकर जून तक बराबर होगा। तो यहाँ पे मैं सेल्समैन के नेम को फ्रीज कर देता हूँ या लॉक कर देता हूँ F4 की की मदद से। F4 दबाना है, कॉमा। अब आपके Vlookup को टेबल एरे चाहिए, तो आपको पता है आपका जो टेबल है ना वो मैन डेटा पे है, तो हम मैन डेटा वाले सीट पे चलते हैं और यहाँ पे मैन डेटा में जो भी डेटा है उस पूरे डेटा को हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं और कीबोर्ड से F4 की मदद से इस पूरे डेटा को हम लोग लॉक कर देते हैं, कॉमा। उसके बाद आपके match function को चाहिए कॉलम इंडेक्स नंबर। अब देखिए नॉर्मली अगर हम one by one column number लिखने लगे तो हमको बार बार अलग अलग Vlookup लिखना होगा। तो मैं चाहता हूँ ऑटोमेटिक हमारा Vlookup क्या करे ना, कॉलम नंबर को काउंट कर ले, तो इसलिए मैं Vlookup के साथ match function को कंबाइन करूंगा। मैच के लिए मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना के रखा है, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो उस वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन में और नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। उस वीडियो को देख ले ताकि we match function का बेसिक कंसेप्ट आपको क्लियर हो पाए। तो यहाँ पे मैं लगाता हूँ मैच। अब मैच को भी सबसे पहले चाहिए क्या, लुकअप वैल्यू। तो लुकअप वैल्यू क्या कहाँ है हमारे डैशबोर्ड वाले सीट पे, तो हम डैशबोर्ड पे चलते हैं। अब मैंने बोला ये जनवरी जो है ना, इस जनवरी को लुकअप करना है। अब एक बात मैं क्लियर कर दूं, यहाँ पे देख सकते हैं जनवरी ई कॉलम में, फरवरी एफ कॉलम में है, आपका मार्च जी कॉलम में। तो हम चाहते हैं जब फॉर्मूला को ड्रैग करें तो कॉलम तो चेंज होता रहे, लेकिन देख सकते हैं रो नंबर चार जो है ना ये फिक्स है इस मंथ के लिए। तो मैं यहाँ पे लॉक करना चाहता हूँ मैं, लेकिन मैं लॉक रॉ को करना चाहता हूँ ना कि कॉलम को। तो यहाँ पे हम लोग सिंपली F4 button दबाएंगे। जैसे F4 पहली बार दबाओ तो रॉ और कॉलम दोनों लॉक लॉक हो जाएगा, जबकि हमको यहाँ पे रॉ को लॉक करना है। तो फिर से मैं एक, एक बार F4 दबाता हूँ तो देख सकते हैं यहाँ पे रॉ लॉक हो चुका है जबकि कॉलम अनलॉक है। कॉमा लगाते हैं यहाँ पे। उसके बाद हम लोग चलते हैं, आपसे पूछ रहा है ये लुकअप एरे बताइए जो कहाँ से आप इस मंथ को खोजना चाहते हैं। तो मैं इस मंथ को खोजना चाहता हूँ मैन डेटा से, तो मैं मैन डेटा वाले सीट पे चलता हूँ और इस हेडिंग को सेलेक्ट करते हुए कीबोर्ड से F4 button दबा देता हूँ ताकि ये हेडिंग पूरा का पूरा लॉक हो जाए यहाँ पे। उसके बाद कॉमा लगाते हैं। अब आपको मैच पूछ रहा है जो आपको लुकअप कैसे करना है, मैच टाइप बताइए। तो मुझे एडजैक्ट मैच करना है तो मैं यहाँ पे जीरो टाइप करता हूँ। अब मैं ब्रैकेट यहाँ पे क्लोज करता हूँ match function के लिए। फिर से अभी आपका Vlookup पूरा नहीं हुआ, अब मैं कॉमा लगाता हूँ तो अब Vlookup पूछ रहा है जो आपका लुकअप टाइप क्या होगा। तो मैंने बोला मुझे एडजैक्ट मैच चाहिए, तो यहाँ पे मैं जीरो टाइप करता हूँ, ब्रैकेट क्लोज करते हैं यहाँ पे और एंटर हिट करते हैं। तो जैसे एंटर हिट करते हैं देख सकते हैं यहाँ पे NA आ रहा है। NA इसलिए आ रहा है चूंकि मैंने कोई सेल्समैन का नाम यहाँ पे सेलेक्ट नहीं किया। जैसे मैं कोई सेल्समैन का नाम यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा देख सकते हैं ऑटोमेटिक उसका जनवरी का जो भी सेल्स है वो निकल के आ जाएगा। मैं क्रॉस चेक करके दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो मैं मैन डेटा पे आता हूँ और अजय के लिए देख सकते हैं जनवरी का सेल्स कितना है, तेईस सौ चौदह है और यहाँ पे भी आपको तेईस सौ चौदह देखने को मिल रहा होगा। अब आपने Vlookup के साथ match function को कंबाइन किया तो एक एक करके आपको Vlookup, Vlookup formula लगाने की जरूरत नहीं, आपको कुछ नहीं करना, पकड़ के इस फॉर्मूले को राइट की तरफ ड्रैग कर देना। जैसे ड्रैग कीजिएगा ऑटोमेटिक सभी का यहाँ पे जनवरी से लेकर क्या होगा जून तक का रिपोर्ट आपके पास पॉपुलेट हो जाएगा।
अब जनवरी से लेकर जून तक का हमको टोटल टोटल यहाँ पे वैल्यू चाहिए, तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे सम फंक्शन। तो इक्वल टू टाइप करेंगे और लिखेंगे यहाँ पे सिंपली सम, ब्रैकेट शुरू करेंगे और जनवरी से लेकर जून तक जो भी हमारा सेल्स रिपोर्ट है यहाँ पे या सेल्स डेटा उसको सेलेक्ट करते हुए ब्रैकेट क्लोज करेंगे और एंटर हिट करेंगे। जैसे एंटर हिट करेंगे देख सकते हैं यहाँ पे इसका टोटल निकल के आ चुका है। अब जनवरी से लेकर जून तक में अजय का मिनिमम सेल्स क्या है उसे देखने के लिए हम यहाँ पे टाइप करेंगे इक्वल टू और यहाँ पे लिखेंगे मीन, ब्रैकेट शुरू करेंगे और जनवरी से लेकर जून तक वाले जो भी हमारा सेल्स है इस सेल्स को हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे, ब्रैकेट क्लोज करेंगे और एंटर हिट करेंगे। जैसे आप एंटर हिट कीजिए देख सकते हैं मिनिमम सेल्स जो है आपके पास निकल के आ चुका है। अब हमको मैक्सिमम निकालना है तो मैक्सिमम निकालने के लिए सिंपली हम फॉर्मूला लगाएंगे इक्वल टू मैक्स, ब्रैकेट शुरू करेंगे और जनवरी से लेके हम लोग क्या करेंगे जून तक वाला जो भी सेल्स है उसे हम लोग सेलेक्ट करते हुए ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और हिट करेंगे यहाँ पे एंटर। जैसे एंटर हिट करेंगे मैक्सिमम वैल्यू निकल के आपके पास आ जाएगा। अब निकालना है हमको एवरेज, तो एवरेज निकालने के लिए कर्सर रखेंगे, इक्वल टू लगाएंगे और लिखेंगे फॉर्मूला एवरेज, ब्रैकेट शुरू करेंगे और जनवरी से लेके हम लोग जून तक के डेटा को सेलेक्ट कर लेंगे, ब्रैकेट क्लोज करेंगे और एंटर हिट करेंगे। अब यहाँ पे एवरेज तो निकला लेकिन डेसिमल ज़्यादा दिख रहा है, अगर डेसिमल कम करना तो देख सकते हैं यहाँ पे आपके लिए ये इंक्रीज डेसिमल है और ये आपके लिए डिक्रीज डेसिमल है। तो अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार यहाँ पे डेसिमल को कम या ज़्यादा कर लीजिए आप। तो यहाँ पे मैं डेसिमल को कम कर देता हूँ और दो स्थान तक डेसिमल रखता हूँ। अब यहाँ पे हमको कॉलम चार्ट बनाना है, तो कॉलम चार्ट बनाने के लिए हम लोग यहाँ पे स्पार्क लाइन का यूज़ करेंगे। तो स्पार्क लाइन को यूज़ करने के लिए आपको जाना है इंसर्ट टैब पे, यहाँ पे स्पार्क लाइन ब्लॉक दिख जाएगा और यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा कॉलम। मैं कॉलम पे क्लिक करता हूँ और डेटा रेंज में जनवरी से लेकर जून तक के डेटा को हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं और सिंपली यहाँ पे ओके कर लेते हैं। अब जैसे ओके कीजिएगा, अगर कॉलम का विड्थ कम लग रहा है तो इसे ज़्यादा कर लीजिए और रॉ का हाइट कम लग रहा है तो इसे भी अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार ज़्यादा कर लीजिए। अब जैसे ही कॉलम चार्ट बनाएगा तो देख सकते हैं स्पार्क लाइन टूल्स दिख जाएगा, जिसके द्वारा आप अपने इस चार्ट को अलग अलग तरीके से डिजाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं मार्कर कलर में हाईएस्ट वैल्यू का कलर अलग देना चाहता हूँ, लोएस्ट वैल्यू का कलर अलग देना चाहता हूँ। तो यहाँ पे आपको मार्कर कलर पे जाना है और यहाँ पे हाईएस्ट पॉइंट के लिए मैं ग्रीन कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ और लोएस्ट पॉइंट के लिए मैं रेड कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ। देख सकते हैं मैंने जो कलर सेलेक्ट किया होगा आपको यहाँ डेटा में दिख रहा होगा। अब लाइन चार्ट बनाने के लिए हम लोग लाइन चार्ट वाली सेल में कर्सर को रखते हैं, फिर से हम लोग इंसर्ट टैब चलते हैं और स्पार्क लाइन ब्लॉक जाते हैं, कॉलम सॉरी लाइन चार्ट पे क्लिक करते हैं और इसको डेटा रेंज चाहिए तो मैं जनवरी से लेके जून तक के डेटा को सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पे। और सेलेक्ट करने के बाद कुछ नहीं करना, सिंपली आपको यहाँ पे ओके कर लेना। जैसे ओके कीजिएगा तो देख सकते हैं यहाँ पे आपके लिए लाइन चार्ट बन रहा होगा। अगर विड्थ कम लग रहा है तो आप अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार ज़्यादा कर लीजिए। अगर आपको लगता है लाइन का वेट थोड़ा सा और मोटा होना चाहिए तो आपको स्पार्क लाइन टूल्स में जाना है और यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाएगा स्पार्क लाइन कलर, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको वेट कलर दिख जाएगा। जितना मोटा या पतला आप लाइन लेना चाहते हो उतना लाइन ले लेंगे।
फिर से मैं मार्कर कलर पे जाता हूँ और हाईएस्ट पॉइंट को मैं ग्रीन करता हूँ और लोएस्ट पॉइंट को मैं यहाँ पे रेड कर लेता हूँ। आप अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार जो भी कलर चाहिए वो ले सकते हैं। अगर आप चाहो तो इस लाइन के कलर को भी चेंज कर सकते हैं यहाँ पे स्पार्क लाइन कलर द्वारा। तो फिलहाल मैं यही कलर रहने देता हूँ। देख सकते हैं मेरा यहाँ पे रिपोर्ट तैयार हो चुका है। अब इस रिपोर्ट को थोड़ा सा परफेक्ट दिखाने के लिए आपको सिंपली व्यू पे जाना है और ये ग्रिड लाइन्स में जो चेक लगा है इसे अनचेक करके ग्रिड लाइन्स हटा लेना है। अब इसका बेनिफिट ये होगा, जैसे मैं इस सेल्स, अब जैसे मैं सेल्समैन के ड्रॉप डाउन से जैसे किसी भी सेल्समैन का नाम सेलेक्ट करूंगा, ऑटोमेटिक उसका पूरा रिकॉर्ड मेन डेटा से यहाँ पे आपके पास पॉपुलेट कर दिया जाएगा। देख सकते हैं मैं जिस नेम को सेलेक्ट कर रहा हूँ उसके नेम के अकॉर्डिंग जनवरी से लेके जून तक का उसका सेल्स रिपोर्ट दिख रहा है और साथ में उसका टोटल सेल्स क्या है, मिनिमम सेल क्या है, मैक्सिमम सेल क्या है, एवरेज सेल क्या है, उसका कॉलम चार्ट बन रहा है और लाइन चार्ट बनता हुआ नजर आ रहा होगा। तो इस प्रकार आप अपने डेटा को Vlookup Match Function की मदद से अट्रैक्टिव ढंग से प्रेजेंट कर सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों ये छोटा सा वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें एवं इसी प्रकार के वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आपका कोई सवाल या सुझाव है तो आप हमसे कमेंट करके जरूर पूछें। Thank you.